तो हेलो दोस्तों, आज हम सीखने वाले Trading व्यू प्लेटफॉर्म को कैसे यूज करते हैं। तो Trading व्यू प्लेटफॉर्म में मैं बेसिक से बताना चाहूंगा कि कैसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस का लाइन मार्क किया जाता है, और इसके अंदर हम जानेंगे कि सपोर्ट रेजिस्टेंस के बाद कैसे हम शॉर्ट पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन, उसके बाद ऐसे काफी सारी चीजें एक एक करके मैं आपको बेसिक से बताऊंगा कैसे किया जाएगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अ, पहले तो Trading व्यू ओपन करना आपको आता ही होगा। यहाँ पर लिख देने का Trading व्यू, ठीक है, Trading व्यू लिख दिए हम, यहाँ पे Trading व्यू करके आ जाएगा और ये Trading व्यू में ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद समझो हम यहाँ पर Banknifty का चार्ट लगा रहे हैं, तो Banknifty का चार्ट ओपन हो जाएगा बेसिकली। यहाँ पर ऐसे यहाँ पे चार्ट ओपन कर देंगे तो ये ऐसे करके ओपन हो जाएगा यहाँ पे Banknifty का जो चार्ट रहेगा वो, ठीक है। तो अब हम सीखेंगे कि इसके अंदर कैसे एक एक करके हम जैसे सपोर्ट रेजिस्टेंस हो गया, शॉर्ट पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन, वो सबको कैसे इंडिकेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पहले हॉरिजॉन्टल लाइन बता देता हूँ कहाँ से लाया जाता है। अगर आप अपने लेफ्ट साइड के कॉर्नर, ये देखो यहाँ पर मैं पहले स्टार करके सब रखा हूँ, तो एक एक चीज मैं दिखाते जाऊंगा। तो जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो लेफ्ट साइड में आप देखोगे ऐसे सारे tools आते हैं। ये हटाता हूँ, इसे साइड में करता हूँ पहले मैं। यहाँ पर आप देखोगे लेफ्ट साइड के कॉर्नर में सब हॉरिजॉन्टल लाइन, यहाँ पर एक क्लिक करोगे तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो यहाँ पर जो हॉरिजॉन्टल लाइन होता है उसको मैं स्टार मार्क कर देता हूँ, तो यहाँ पर मेरे जो फेवरेट्स है वो यहाँ पर डायरेक्ट tools दिख के आ जाते हैं। तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन अगर मुझे मारना है, समझो मैं हॉरिजॉन्टल लाइन मारूंगा रेजिस्टेंस के लिए या सपोर्ट के लिए, जिससे भी मुझे मारना है, तो पहले रेजिस्टेंस के लिए मार लेता हूँ मैं। समझो रेजिस्टेंस के लिए यहाँ पे मार रहा हूँ मैं, यहाँ पर देखो ये एक रेजिस्टेंस ले रहा है, बार बार बाजार इस लाइन पे आ रहा है और यहाँ पे टकरा के नीचे जा रहा है। आप देखो यहाँ से फिर ऐसे करेक्शन दिया और सीधा नीचे आया, यहाँ से देखो फिर आया और यहाँ पे करेक्शन देके नीचे आया, यहाँ पे देखो करेक्शन दिया नीचे आया, यहाँ पे देखो करेक्शन आया नीचे आया। तो ये सब चलते बाजार में देखना मुश्किल होता है। खैर ये तो अभी बंद है, लेकिन ये सारी भी चीजें सपोर्ट रेजिस्टेंस, इस पे भी प्राइस एक्शन पे भी एक वीडियो में अच्छा खासा बनाऊंगा मैं, तो आपको हर एक एक चीज बताऊंगा मैं बेसिकली कि कैसे होता है। तो देखो यहाँ पर जो मैं बताया वो हॉरिजॉन्टल लाइन कैसे मारा जाता है वो सिखाया मैंने आपको कि हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ से, ये देखो ये कॉर्नर में आप जाओगे यहाँ पर तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन होता है, इसे स्टार मार्क कर देने का, ऑल्ट एच दबाओगे तो भी लाइन आ जाता है सीधा, लेकिन ये स्टार मार्क करके यहाँ पे फेवरेट में लाके रख दिया जाता है, क्योंकि मैं यहीं पे लाके रख देता हूँ जो मेरे फेवरेट चीजें होती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं आपको जो ये शॉर्ट पोजीशन है, ठीक है, शॉर्ट पोजीशन कहाँ से लाया जाता है। शॉर्ट पोजीशन के लिए आप देखोगे ऊपर से एक दो, एक दो तीन चार पांच, पांचवे में आपको मिल जाएगा short position. Short position long position दोनों एक साथ मिलेगा। इसे भी स्टार मार्क करके ऊपर लिखने का, और इसे कैसे मारते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पहले शॉर्ट पोजीशन दिखा देता हूँ मैं कैसे लिया जाता है।
आ, समझो यहाँ पर जैसे मैं आपको रेजिस्टेंस बताया था तो ये रेजिस्टेंस एग्जैक्ट मुझे ये कैंडल पे आ, समझो ट्रेड लेना ही है, तो यहीं पे मैं ये मार्क कर दूंगा। यहाँ पे मैं मार्क कर दिया, समझो यहाँ पर मैं मार्क किया, और ये जहां तक मुझे एसएल लेना होगा, ये यहाँ से जहां तक मुझे एसएल चाहिए उसको मैं अपने हिसाब से ये कर दूंगा, मार्क करके रख दूंगा मैं। यहाँ पे देखो प्रीवियस स्विंग यहीं तक है, तो ये इसे मैं मार्क कर दिया, और यहाँ तक का मैं टारगेट रखूंगा क्योंकि यहीं से टकरा के फिर ऊपर गया था एक बार, तो यहाँ तक का मेरा टारगेट बुक हो गया बोलने के लिए। लेकिन फिलहाल ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे शॉर्ट पोजीशन लॉन्ग पोजीशन लगाया जाता है। तो यहाँ पर आप शॉर्ट पोजीशन समझ गए कैसे लगाते हैं, और उसके बाद अब मैं बताता हूँ लॉन्ग पोजीशंस कैसे लगाते हैं। उसके बाद इसे डिलीट कर दिया, मुझे लगाना है लॉन्ग पोजीशन। अब समझो यहाँ पर मुझे हैमर कैंडल दिखा और ये हैमर कैंडल पे मुझे ट्रेड लेना है, हालांकि मैं लिया हूँ और ये दिखाया भी वीडियो में मैंने। यहाँ पे समझो मुझे लॉन्ग पोजीशन लेना है, तो ये स्विंग, ये देखो यहाँ पे दिख रहा है कंटिन्यूअस स्विंग दिखता है, वो स्विंग तक मैं टारगेट हमेशा रखता हूँ और मुझे बस प्रॉपर एंट्री मिलना चाहिए। एंट्री नहीं मिला तो सब गड़बड़ हो जाता है, प्रॉपर एंट्री लेना जरूरी है। और ये हैमर का लो मैं यहाँ पर रख दिया मैंने, यहाँ पर हैमर का लो रख दिया मैंने एसएल के लिए। तो ये जो रेड मार्क हो जाते हैं वो एसएल हो जाते हैं, और ये जो ग्रीन मार्क हो जाते हैं वो हमारा टारगेट कैसे लिया जाए, कितना लिया जाए, वो वहां तक का अपना जजमेंट होता है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, इसमें सारी चीजें दिखा देता है। कभी कभी हमको आ, समझो देखना होता है कि आ, ये या अगर ये हैमर पे मैं ट्रेड लूं यहाँ तक तो कितने पॉइंट हो रहे मेरे, अगर हमको चेक करना है तो वो कैसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर पहले हम क्या सीखे, हॉरिजॉन्टल लाइन कैसे लगाएंगे, शॉर्ट पोजीशन लाइन कैसे लगाएंगे और लॉन्ग पोजीशन। अब उसके बाद आता है प्राइस। ये प्राइस का काम क्या होता है वो बताता हूँ। अब समझो मैं ये हैमर से मुझे ट्रेड चाहिए था, मुझे पता ही नहीं ऊपर कितने पॉइंट तक का है, ये क्या मैं कैलकुलेट करूंगा यहाँ से, ये यहाँ से 303 से 556 तक जाएगा इसके बीच में, नहीं, सीधा सीधा प्राइस एक्शन यूज कर लो। यहाँ पे समझो ये हैमर पे मैंने रखा, हैमर के यहाँ पे रखा इसे, और यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करके यहाँ तक ऊपर तक मैंने मेरा रेंज ले लिया, तो 250 पॉइंट है, स्पॉट में 250 पॉइंट दिख गया मेरे को। तो ये ठीक है, मेरे ट्रेड रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से सब कुछ अपने मैनेज के हिसाब से करना होता है। रिस्क रिवॉर्ड एक अलग चीज हो गया, इस पे भी मैं वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आप बेसिकली समझो इस बात को कि कैसे tools को यूज किया जाता है। और मेरे जो फेवरेट tools है उसको सामने लाओ। कुछ चीजें हैं इसमें जो मैं हटाया हूँ फिलहाल के लिए, फिबोनाची ये सब हटाया हूं मैं, लेकिन वो जब एडवांस करेंगे तब वो सब सीखेंगे, लेकिन ये फिलहाल के टाइम पे कैसे क्या यूज करते हैं वो सिखा रहा हूं मैं आपको। तो ये प्राइस एक्शन का भी यूज उसके लिए होता है कि आ, कितने पॉइंट है यहाँ से वहां तक। अब समझो मुझे इसको चेक करना है यहाँ से नीचे तक कितने पॉइंट है, तो इसको लेके मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया 340 पॉइंट। तो ये बेसिकली प्राइस को काउंट कर देता है कि यहाँ से यहाँ तक का कितना होगा, सपोर्ट से रेजिस्टेंस या रेजिस्टेंस से सपोर्ट तक का कितना प्राइस मुझे दिख रहा है, तो वो प्राइस होता है। और उसके बाद यहाँ पे देखोगे रेक्टेंगल, रेक्टेंगल का काम क्या होता है, देखो आप मैं वीडियोस में कितने बार बोला भी हूँ कि यहाँ पे देखो एक रेक्टेंगल पैटर्न बन रहा है। रेक्टेंगल मतलब ये यहाँ से यहाँ तक का एक बॉक्स में फंसा रह जाएगा। ये देखो ये रेक्टेंगल है, फंसा रह गया जोन में। अरे देखो अब छोटा किया तो थोड़ा अच्छे से क्लियर समझेगा। देखो ये यहाँ पे आया फिर ऊपर गया, यहाँ पे आया फिर ऊपर जा रहा है, तो ये एक रेक्टेंगल है, यहाँ से यहाँ तक फंसे ही रह जाता है। तो वो रेक्टेंगल का काम कभी-कभी हो जाता है कि आप एडवांस में पहले ही बना दो कि लग रहा है अपने को आ, कुछ समय तक अपने को रेक्टेंगल समझ जाता है कि ये पैटर्न एक बन चुका है रेक्टेंगल, तो मैं उसका यूज करता हूँ रेक्टेंगल पैटर्न के लिए। तो ये भी काफी हेल्पफुल होता है, तो इसका आप यूज समझ गए होंगे रेक्टेंगल का यूज कैसे करता हूँ मैं। और उसके बाद मैं समझाता हूँ ट्रेंड लाइन। अब ट्रेंड लाइन को यूज कैसे करते हैं वो बताता हूँ मैं। बेसिकली आप समझो पांच मिनट में मैं लगा देता हूँ, ट्रेंड लाइन ज्यादा अच्छे से क्लियर समझेगा। अब समझो मुझे यहाँ देखो, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनते हुए आ रहा है, आप नोटिस करना, देखो यहाँ पर काफी देर से यहाँ पे बाजार आ रहा है और इसको ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। एक स्विंग, दूसरा स्विंग, तीसरा स्विंग, चौथा स्विंग, ऐसे करके हर बार बाजार ऊपर तो जा रहा है, लेकिन ये एक ट्रेंड लाइन बन चुका है जो ट्रेंड दिखा रहा है मैं अप के साइड में, लेकिन वो ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं कर रहा है। इस ट्रेंड लाइन का यूज ऐसे किया जाता है। तो आपको ट्रेंड लाइन का यूज समझ गया होगा कि ट्रेंड लाइन को यूज कैसा करा जाता है। और ये सब कहाँ से आता है वो मैं बताना भूल गया आपको, एक बार बता देता हूँ फिर से। ये जो रेक्टेंगल है, ये रेक्टेंगल यहाँ पे देखो, प्राइस जहां से लिए थे, ये प्राइस जहां से लिए थे हमने लॉन्ग पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन, उसके बाद यहीं पे नीचे आओगे तो प्राइस रेंज भी अपने को मिल गया था। और उसके बाद रेक्टेंगल, जो रेक्टेंगल बोला मैंने, इसमें आओगे तो रेक्टेंगल मिल जाएगा। तो हर एक एक चीज को मैं बता भी रहा हूँ। और ये ट्रेंड लाइन हो गया, ट्रेंड लाइन ऊपर ही मिल जाएगा हॉरिजॉन्टल लाइन वाले में ही। तो ये देखो ये हॉरिजॉन्टल लाइन था, यहीं पे ट्रेंड लाइन मिल गया। अब ये ब्रश टूल है, जो ब्रश टूल का यूज देखो ये टेक्स्ट के ऊपर है, एग्जैक्ट टेक्स्ट के ऊपर है ब्रश टूल। ब्रश टूल का यूज मैं कब करता हूँ, जब जैसे मैंने आपको बोला कभी कभी क्या होता है, ये एक स्विंग हो गया, ये दूसरा स्विंग हो गया, ये तीसरा स्विंग हो गया, ये चौथा स्विंग हो गया, तो मार्क करने के लिए कभी कभी काम आ जाता है कि काफी सारे यूजेस हो जाते हैं इसके भी। तो इसको भी मैं रख ही लेता हूं मेरे इसके अंदर, तो इसको हटाता हूं पहले मैं, ठीक है। रेक्ट ट्रेंड लाइन बता दिया, ब्रश टूल का यूज बता दिया। अब ये कर्व है, एक कर्व करके यहाँ पर आता है टूल है कर्व, तो वो भी टेक्स्ट के अंदर ही मिल जाएगा ऊपर। कहाँ पे गया, कहाँ पे गया, कहाँ पे गया, कहाँ पे गया कर्व, ये देखो मैं ऑलरेडी सिलेक्ट करके रखा हूं ना, उसके से थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है मुझे। ये देखो यहाँ पर जो है ये, ये देखो, अरे सर्कल कहाँ गया भाई, अच्छा ये देखो काफी नीचे था कॉर्नर में, मैं भी देखा नहीं। तो यहाँ पे कर्व करके एक ये मिल जाता है, आप उसको भी स्टार मार्क, देखो जो भी फेवरेट चीज है ना उसको स्टार मार्क करके यहाँ पे साइड में ऊपर इजीली से ले लिया जाता है। तो यहाँ पे कर्व का बताता हूँ, देखो कर्व कब काम आता है ज्यादातर मेरे यूज में। कप एंड हैंडल पैटर्न मुझे समझ में आएगा तो मैं उसका यूज करता हूँ। जैसे यहाँ पर आपको दिखाऊं मैं कप एंड हैंडल पैटर्न, आ, हाँ ये देखो कप एंड हैंडल पैटर्न बना हुआ था यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक का आप देखे ना ये कप था, ठीक है, आपको दिखा देता हूं मैं, ये कप बन गया यहाँ पर और हैंडल भी बना देता हूं मैं। क्या बात है, एक ही एक ही चार्ट में मुझे सारी चीजें मिल जा रही है समझाने के लिए आपको। ये देखो ये कप बन गया, ये कप बन गया हमारा, ये हैंडल बन गया। अब कप एंड हैंडल के ऊपर हमारा एक लाइन आ जाएगा, ठीक है, ये कप एंड हैंडल का लाइन हो गया हमारा। जैसे इसको ब्रेक करेगा यहाँ पे हमारा ट्रेड एक्टिवेट होगा, लेकिन वो एक्टिवेट करने के पहले आपको एक चीज बता देता हूं मैं कि कभी भी रिटेस्ट का वेट करना, यहाँ पर जोश जोश में आके ट्रेड लेना मत। खैर पहले समझो यहाँ पे होता क्या है, कैसे होता है, सारी चीजें बता रहा हूं मैं अच्छे से, तो सोच समझ के करना जो भी करना होगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब मैं बता देता हूँ आपको कि कप एंड हैंडल यहाँ पर ये प्रॉपर कप बना और ये हैंडल बना। अब देखो यहाँ पे रिटेस्ट लेने कैसा आया, उसके बाद देखो बूम करके मार्केट फटा है। देखो यहाँ पर अगर मुझे लॉन्ग पोजीशन को यूज करना है तो कैसे यूज करूंगा मैं, देखो पहले कप एंड हैंडल बना, कंसोलिडेट किया, ऊपर गया, लोगों को फंसाया, रिटेस्ट करने आया, रिटेस्ट किया, फिर ऊपर गया और यहाँ पे देखो ट्रेड अपना एक्टिवेट हो जाता है रिटेस्ट के बाद। और ये रिटेस्ट के बाद हमको पॉइंट कितना लेना होता है कप एंड हैंडल में, ये देखो ये यहां से यहां से यहां तक का पॉइंट लेना होता है अपने को। ये देखो ये सेम यहां से यहां तक का क्या मिला अपने को पॉइंट, ये देखो यहां से यहां तक का पॉइंट लेना, ये इजीली कैप्चर हो गया हमारा। और एसएल क्या रखेंगे, ये स्विंग, बस इजीली इजीली हो गया ये अपना कप एंड हैंडल पैटर्न। देखो क्या कैसे कैसे ट्रेड दिखते हैं यार बाद में अपने को अच्छे अच्छे। तो देखो ये कप एंड हैंडल समझ गया। उसके बाद आ, आपको मैं दिखाता हूँ ये रोटेड रेक्टेंगल, ठीक है, ये है रोटेड रेक्टेंगल। इसका यूज मैं आपको बताऊं तो इसका यूज ये देखो, जैसे अप ट्रेंड में होता है ना, अपन ट्रेंड लाइन बनाते हैं, जैसे ये दो ट्रेंड लाइन बनाना है, समझो मुझे एक ये छोटा सा ट्रेंड लाइन बनाना है, तो इसका मैं यूज कैसे करूंगा, ऐसे यूज करूंगा, ये ऐसे यूज करूंगा तब जाके ये आएगा। लेकिन इसका दूसरा यूज दिखाता हूं मैं, डायरेक्ट रेक्टेंग रोटेड रेक्टेंगल कैसे होता है। ये देखो इसका यूज मैं ऐसे कर सकता हूँ, ये देखो ये दिखा, ये यहाँ पर ये ये बन के रेडी हो गया मेरा प्रॉपर रोटेड रेक्टेंगल बन के रेडी हो गया। तो इसका भी यूज कर लेता हूं मैं। एक पाथ चीज, पाथ जैसे होता है पाथ, ये एक है पाथ, पाथ इसका यूज कैसे किया जाता है वो बता देता हूं मैं। समझो कि हमको आ, कुछ आ, जैसे यही देख लो आप, यही देख लो, ये रिटेस्ट लेने आया ना, ये ऊपर बूम करके फटा, लेकिन देखो ये रिटेस्ट लिया, ठीक है, ये रिटेस्ट लिया, फिर नीचे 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 आया और उसके बाद ये देखो ये पूरा ऊपर गया। तो ये पाथ होता है, जैसे ये प्राइस एक्शन बनाते टाइम मैं यूज कर लेता हूँ कभी कभी, ऐसे ऐसे प्राइस एक्शन बना रहा है ऐसे ऐसे, तो उसका यूज होता है। इसका काफी सारे जैसे हेड एंड शोल्डर पैटर्न में भी मैं इसका यूज कर लेता हूँ कि कैसे हेड एंड शोल्डर बन रहा है। बेसिकली देखो मैं आपको करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे दिख रहा तो नहीं है फिलहाल, यहाँ पर दिख तो नहीं रहा है मुझे, लेकिन मैं आपको दिखा सकता हूँ। यहाँ पे देखो एक छोटा सा, ये देखो ऐसे ही दिखा रहा हूँ बेसिकली, ये देखो।
ये देखो, अगर समझो मुझे हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाना है तो ये एक शोल्डर हुआ, नीचे आया, हेड गया इसका, हेड गया, नीचे आया, और ये शोल्डर आया, शोल्डर के बाद ये नीचे आया, नीचे आके यहाँ पर इसने रिटेस्ट लिया और उसके बाद ये नीचे गया। लेकिन नीचे गया नहीं गया वो बात की बात है, आप खुद यहाँ पर मार्केट को देख सकते हो। देखो बाजार काफी इजीली पैसा नहीं देता है, तो यहाँ पर मैं तो आपको ऐसे ही दिखा दिया मैंने ऊपर ऊपर कि हर एक टूल का यूज कैसे करना और Trading view को कैसे यूज करना, आपको हर एक एक चीज अच्छे से समझा दिया। और जो फेवरेट चीजें थी मेरे काफी ऊपर मैंने यहीं पे ऊपर करके रख दिया। ये देखो, इसको हम अपने हिसाब से एडजस्ट करके कहीं भी रख सकते हैं। तो Trading view तो आपको समझा दिया। I hope guys आपको वीडियो पसंद आया हो और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much guys. और पुराने वीडियोस को एक बार देख लेना मेरे, और उसमें से आपको Trading के बेसिक्स जैसे मैंने स्टार्ट किया हो तो वो सारी आपको देखने मिल जाएंगे। तो thank you so much guys.